Fission chain reaction पर स्टूडेंट्स हम बात करते हैं। जिस तरह के हमने डिफाइन किया था कि Fission Reaction या न्यूक्लियर Fission Reaction हम उसको कहते हैं जिसमें कोई हैवी न्यूक्लियस स्प्लिट करती है, डिवाइड करती है स्मॉल फ्रेगमेंट्स में। और इसकी थ्योरी हमने पढ़ी थी कि किस तरह ये डिवाइड होती है। जैसे कि हम जानते हैं कि फॉर एग्जांपल आपके पास एक स्लो न्यूट्रॉन है। स्लो न्यूट्रॉन हम क्यों यूज करते हैं यहाँ पर? चूंकि हम न्यूट्रॉन को इसमें एब्जॉर्ब करना चाहते हैं, तो हम चाहते हैं कि ये इजीली कैच हो सके, इजीली एब्जॉर्ब हो सके, इसलिए हम थर्मल न्यूट्रॉन या स्लो न्यूट्रॉन यूज करते हैं। थर्मल न्यूट्रॉन हम उसको कहते हैं जो कि न्यूक्लियस के लिहाज से थर्मल इक्विलिब्रियम में हो, यानी उसका टेम्परेचर दोनों का सेम हो, सराउंडिंग का उसका, तो हम कहते हैं कि दोनों थर्मल इक्विलिब्रियम में है। तो Fission Reaction ये है कि आप एक न्यूट्रॉन को, फॉर एग्जांपल ये आपके पास एक न्यूट्रॉन है, उसको आप हिट करते हैं किसी हैवी न्यूक्लियस पर, जिस तरह के ये यहाँ पर हम यूरेनियम कंसिडर करते थे जिसका एटॉमिक नंबर जो था वो हमारे पास 92, यानी इसमें 92 टोटल प्रोटॉन्स थे और जो आइसोटोप हम यूज करते थे उसका मैस नंबर था 235। जब ये न्यूट्रॉन को एब्जॉर्ब कर लेता है तो इससे क्या बनता है, एक यूरेनियम 236 बन जाता है, यानी ये हमारे पास एक कंपाउंड न्यूक्लियस बन जाती है जिसमें एक न्यूट्रॉन और भी बढ़ जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, यूरेनियम 236। इसका एटॉमिक नंबर वही होता है चूंकि प्रोटॉन नंबर वही है। अब देखिए ये अनस्टेबल बन जाती है चूंकि इसमें एग्जिस्ट नंबर ऑफ पार्टिकल्स आ जाते हैं, तो इस अनस्टेबिलिटी को या इस अनस्टेबल न्यूक्लियाई को हम स्टार से रिप्रेजेंट करते हैं। जिस तरह के इसके ऊपर देखिए हमने ये स्टार पुट कर दिया, ये शो कर रहा है कि ये न्यूक्लियस अनस्टेबल है। फिर जब ये अनस्टेबल हो तो ये स्टेबिलिटी अटेन करने के लिए क्या करती है, स्प्लिट हो जाती है, डिवाइड हो जाती है पार्ट्स में। और जो हमारे पास आमतौर पर पार्ट्स बनते हैं, चूंकि हर एक फिशन में जरूरी नहीं कि आपके पास एक ही तरह के फ्रेगमेंट्स आ जाए, लेकिन ज्यादा जो हम देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, वो ये है कि हमारे पास एक क्रिप्टॉन बनता है, क्रिप्टॉन जिसकी प्रोबेबिलिटी हमारे पास ज्यादा होती है, इसका एटॉमिक मास जो है वो 92 है और एटॉमिक नंबर है 36। इसके साथ दूसरा जो पेयर में होता है वो है बेरियम, इसका हमारे पास एटॉमिक मास जो है वो है 141 और एटॉमिक नंबर, इसको हम क्लियर कर लेते हैं, 141, और जो एटॉमिक नंबर है इसका वो है हमारे पास 56, यानी इसमें 56 प्रोटॉन होते हैं। इसी तरह इसके साथ फ्री न्यूट्रॉन आ जाते हैं, जो कि यहाँ पर हमारे पास 3 फ्री neutrons हैं, प्लस इसमें एनर्जी रिलीज होती है जिसको हम क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। अब इस तरह का हमारे पास इक्वेशन होता है Fission Reaction का। ये तो हमने डिटेल के साथ पढ़ा। अब हम ये देखते हैं कि अगर फिशन chain reaction जो कि हम यहाँ पर फिगर से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको आप कंसीडर कर लिए हमारे पास एक स्लो न्यूट्रॉन है, या इसको हम सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं एन वन जीरो वन इसका एटॉमिक मास और जीरो इसका एटॉमिक नंबर। एक स्लो न्यूट्रॉन है जो हम हिट करते हैं इस यूरेनियम न्यूक्लियस पर, इसको आप कंसिडर कर लीजिए हमारे पास है यूरेनियम 235, यानी उसका एक आइसोटोप है यूरेनियम का जिसका एटॉमिक मास 235 है, एटॉमिक नंबर है 92। जब ये इसमें एब्जॉर्ब होता है तो देखिए हम जानते हैं कि इसमें एक न्यूट्रॉन और भी आ जाएगा, तो टोटल इसका मास क्या हो जाएगा, जब ये इसको एब्जॉर्ब कर ले तो इसके बाद जो हमारे पास कंपाउंड न्यूक्लियस बनेगी उसका हमारे पास एटॉमिक मास होगा 236, 236 और एटॉमिक नंबर इसका वही 92 होगा। तो ये हमारे पास एक अनस्टेबल न्यूक्लियाई बन जाएगी। फिर हम जानते हैं कि ये स्प्लिट हो जाती है, जब स्प्लिट हो जाती है तो इससे हमारे पास क्या बनते हैं, स्मॉल फ्रेगरेंस, स्मॉल न्यूक्लियाई बनती है। स्मॉल न्यूक्लियाई इसलिए बनती है क्योंकि वो ज्यादा स्टेबल होती है, या हम कहते हैं कि अनस्टेबिलिटी जो है वो स्टेबिलिटी की तरफ जाती है। तो यहाँ से देखिए आप देख रहे हैं कि एक तो आपके पास ये न्यूक्लियस बन रही है, इसको आप कंसिडर कर ले कि ये हमारे पास एक क्रिप्टॉन और एक दूसरी न्यूक्लियस बन रही है जो हम यहाँ पर ऑब्जर्व कर रहे हैं वो है, उसको आप कंसिडर कर लीजिए बेरियम है हमारे पास फॉर एग्जांपल। इसी तरह इसके साथ फ्री न्यूट्रॉन्स आते हैं जो कि हम, हमने यहाँ पर टू रिप्रेजेंट किए। देखें एक आपके पास ये फ्री न्यूट्रॉन और एक ये फ्री न्यूट्रॉन। चूंकि हम जानते हैं कि एज अ होल जो एवरेज नंबर है, एवरेज नंबर ऑफ न्यूट्रॉन जो कि रिलीज होते हैं वो हमारे पास कितना है, 2.47 एक Fission Reaction में जो एवरेज नंबर ऑफ neutrons है। लेकिन 2.47 चूंकि फ्रैक्शन में तो न्यूट्रॉन रिलीज नहीं हो सकता, पॉइंट में रिलीज नहीं हो सकता, तो इसलिए हम कहते हैं कि कभी ये 3 हो जाते हैं, कभी ये 2 हो जाते हैं, तो इसीलिए हर एक फिशन में मुख्तलिफ नंबर ऑफ neutrons जो है वो रिलीज होते हैं। तो अगर हम इन सब का एवरेज निकालें तो फिर एवरेज उसका ये बनता है। तो देखिए यहाँ पर हमने टू फ्री neutrons शो किए हैं जो कि रिलीज होते हैं। इसके साथ क्या रिलीज होती है, इसके साथ एनर्जी भी रिलीज होती है जिसको हम यहाँ पर गैमा रेस से सिंपली रिप्रेजेंट करते हैं। ये हमारे पास a lot of amount of energy है जो कि रिलीज होती है फिशन में। अब देखिए जो फ्री neutrons आ जाते हैं वो नेक्स्ट क्या करते हैं, नेक्स्ट वो फिर एक Fission Reaction कर लेते हैं, यानी आगे उसके और यूरेनियम न्यूक्लियाई होती है वो एक और रिएक्शन कर लेते हैं, Fission Reaction. फिर जब उससे फ्री neutrons आ जाते हैं तो वो और Fission Reaction कर जाते हैं। यानी अगर हम इस Fission Reaction को कंट्रोल ना करें तो देखें एक फ्री Fission Reaction से हमारे पास क्या बनेगा, थ्री फ्री neutrons आ जाएंगे। इसको हम सिंपल वे में इस तरह समझ सकते हैं कि थ्री फ्री neutrons आ गए। जब ये फ्री neutrons हम कंट्रोल नहीं करते तो ये देखें एक फ्री न्यूट्रॉन यहां पर फिशन करेगा, एक फ्री न्यूट्रॉन यहां पर फिशन करेगा, एक फ्री न्यूट्रॉन यहां पर फिशन करेगा। अब एक फिशन से थ्री न्यूट्रॉन आ गए, वो थ्री न्यूट्रॉन आगे जाकर थ्री फिशन प्रोसेस करेंगे, क्योंकि तीन न्यूट्रॉन है, तीन न्यूक्लियाई के साथ वो हिट करेंगे। इसी तरह आपके पास तीन और फिशन प्रोसेस होंगे, फिर इससे थ्री neutrons और हमारे पास आ जाएंगे, इससे सपोज थ्री और आ जाएंगे, इससे थ्री और आ जाएंगे। यहाँ पर हम कंसीडर कर रहे हैं कि थ्री टू भी हो सकते हैं, क्योंकि एवरेज जो है वो डिफरेंट है इनका। अब अगर इसमें थ्री और आ जाते हैं तो देखें ये और थ्री Fission Reaction करेगा अकेले, इसको हम कहते हैं यू, इसको रिप्रेजेंट करते हैं। ये भी थ्री Fission Reaction करेगा यू, इसी तरह ये भी थ्री Fission Reaction करेंगे क्योंकि थ्री neutrons हैं। तो देखें एक Fission Reaction से हमने थ्री Fission Reaction प्रोड्यूस कर लिए, फिर वो आगे जाकर नाइन Fission Reaction करते हैं, फिर नाइन देखें ये प्रोड्यूस करेंगे, नाइन ये प्रोड्यूस करेंगे, नाइन ये, तो आगे जाकर कितने हो जाएंगे ट्वेंटी सेवन Fission Reaction. तो देखिए Fission Reaction की जो ए, हमारे पास नंबर है वो आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज हो रही है। यानी मतलब ये है कि अगर हम इन नंबर ऑफ neutrons को कंट्रोल ना करें तो ये आगे जाकर बहुत ज्यादा नंबर में Fission Reaction जो है वो हैपन होंगे, और जितने ज्यादा Fission Reaction होंगे उतनी ही ज्यादा उसमें एनर्जी रिलीज होगी। और अगर ये एनर्जी बहुत ज्यादा फॉर्म में रिलीज हो गई, यानी बंडल फॉर्म में रिलीज हो गई, तो हम कहेंगे कि फिर क्या होगा, जस्ट लाइक एक एक्सप्लोजन होता है जिसको हम न्यूक्लियर वेपन्स कहते हैं, या इसको आप आम लफ्ज में एटम बॉम्ब जिसको हम कहते हैं या न्यूक्लियर बॉम्ब कहते हैं। तो वो इसी तरह जब हम Fission Reaction को कंट्रोल नहीं करते तो उस रिजल्ट में, उसके रिजल्ट में जो लॉट ऑफ एनर्जी रिलीज होती है वो एक्चुअली सामने आ जाती है in the form of explosion. तो फिर इसका हमारे पास मैकेनिज्म क्या है, यानी इसको हम यूजफुली किस तरह यूज कर सकते हैं। यानी अगर हम चाहें कि एक्सप्लोजन ना हो, लॉट ऑफ एनर्जी जो है वो एक ही टाइम पर रिलीज ना हो, एक कांस्टेंट अमाउंट हमें चाहिए जिससे हम फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं और फॉर्म्स के लिए इसको यूज कर सकते हैं। तो कांस्टेंट एनर्जी, या हम कहते हैं कि एक यूनिफॉर्म रेट के साथ, यानी एक ही रेट के साथ, अगर हम चाहते हैं कि यहाँ पर सपोज 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी रिलीज होती है, तो अगले स्टेप में भी इसी तरह एनर्जी रिलीज हो जाए, फिर उससे अगले स्टेप में भी इतनी ही एनर्जी रिलीज हो जाए, यानी एक कांस्टेंट अमाउंट जो है वो हमारे पास आ जाए, वो इंक्रीज ना हो जाए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम Fission Reaction को कंट्रोल करते हैं। कंट्रोल कंट्रोल इस तरह करते हैं कि जो थ्री neutrons आपके पास आ जाते हैं उसमें से टू neutrons को हम किसी मैकेनिज्म के जरिए एब्जॉर्ब कर लेते हैं। यानी ये हम यहाँ पर न्यूक्लियर रिएक्टर्स इस तरह डिजाइन करते कि इन दोनों को हम वहां पर जज्ब कर लेते हैं, सिर्फ एक न्यूट्रॉन को आगे जो है हम जाने देते हैं, फिर आगे जाकर वो एक और रिएक्शन कर देता है। इसी तरह फिर इसमें जब थ्री neutrons प्रोड्यूस हो जाते हैं तो दो को हम फिर जो है वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं, फिर आगे एक रिएक्शन होता है। तो देखें फिर हम, जब हम नंबर ऑफ neutrons को कंट्रोल करेंगे तब ये Fission Reaction जो है वो एक खास रेट के साथ होगा, कांस्टेंट रेट के साथ होगा। तो जब कांस्टेंट रेट के साथ होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, कंट्रोल Fission Reaction. और अगर हम इसको कंट्रोल ना करे, यानी इसी तरह छोड़ दे जो कि आहिस्ता आहिस्ता उसके नंबर इंक्रीज होंगे, तो फिर इसको हम कहते हैं chain Fission Reaction. Chain Fission Reaction यानी चेन का मतलब ये है कि उसका जो नंबर है वह आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज होता है, बढ़ता है, इसको हम चेन Fission Reaction कहते हैं। और ये बात याद रखिए कि हमारे पास जो एवरेज एनर्जी है अप्रोक्सीमेटली जो एक Fission Reaction में रिलीज होती है वो है तकरीबन 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो अगर आप देखें, अगर नंबर ऑफ फिशन इंक्रीज होते हैं तो इससे मल्टीप्लाई करते जाए बहुत ज्यादा आपके पास एनर्जी रिलीज होगी जो कि फिर डेंजरस बन जाती है।